दोस्तों, suzlon energy की बात करें तो आज रिजल्ट के पहले स्टॉक के अंदर तूफानी तेजी देखने को मिली। अब आप देख ही सकते हो कि काफ़ी दिनों के बाद स्टॉक आज शानदार प्रदर्शन किया और इसके पीछे वजह बाजार की तेज़ी भी है। काफ़ी दिनों के बाद आज हमने बाजार में भी शानदार तेज़ी देखी है। जो पिछले कई दिनों से लगातार गिरावट का माहौल था उस पर ब्रेक लगा और संभावना बनने लगी है कि बाजार में फिर से तेज़ी आ सकती है। सुजलॉन को लेकर लोगों के मन में बहुत सारी चिंता थी कि स्टॉक लगातार गिरते हुए क्या फिर से 50 के नीचे चला जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, स्टॉक ने बाउंस बैक दे दिया। क्या अब आने वाले समय में एक ज़बरदस्त तेज़ी के लिए स्टॉक तैयार हो चुका है और क्या है रिजल्ट की आगे की संभावना, प्रीव्यू के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। अलग अलग ब्रोकरेज हाउस क्या कह रहे हैं और जैसे रिजल्ट डिक्लेयर होगा उसको भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले आज बाज़ार की बात करें, बी एस ई सेंसेक्स ने 80,000 के स्तर पे क्लोजिंग दी है 679 पॉइंट की तेज़ी के साथ, यानी 0.86% अप पर क्लोजिंग दी है बाजार ने। लेकिन इंट्राडे में ये 80,500 को भी क्रॉस कर गया था, यानी जो क्लोजिंग है वो लगभग 500 पॉइंट नीचे जरूर है, लेकिन फिर भी ये तेज़ी अच्छी है। काफ़ी समय के बाद ऐसी तेज़ी देखने को मिली है। वैसे निफ्टी एनर्जी में तेज़ी कोई खास नहीं थी, 39,143 के स्तर पे मात्र 79 पॉइंट की तेज़ी थी, यानी 0.20% अप पर क्लोजिंग दिया निफ्टी एनर्जी ने। और नतीजा ये रहा कि सुजलॉन भी अपने ऊपर के लेवल से थोड़ा नीचे आया। तो यहाँ पे देखो कि तो सुजलॉन के स्टॉक की शुरुआत 68 पर हुई, यानी पॉजिटिव शुरुआत हुई। क्लोजिंग फ्राइडे की 67.47 के आसपास थी। इंट्राडे में 66 का लो भी बना, यानी स्टॉक ने निचला लेवल टच किया जो दो दिन पहले भी इसने टच किया था। 67 से इसको बाउंस बैक आ ही जाता है और आज भी बिल्कुल वैसे ही हुआ और बाजार की तेज़ी का फ़ायदा मिला और स्टॉक सीधा 72 तक चला गया। ज़बरदस्त तेज़ी, फाइनली फिर से 70 के स्तर को इसने तोड़ा और अंत में 70.99 के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली, 5.22% की शानदार तेज़ी के साथ। स्टॉक अच्छी है, बात की राहत मिली है कि 70 के ऊपर इसने क्लोजिंग दे दी है और वॉल्यूम आज ज़बरदस्त बढ़ा है कई दिनों के बाद। पिछले एक महीने पहले इसका 6 करोड़ का वॉल्यूम था, 3 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई। 1 वीक पहले 5 करोड़ का वॉल्यूम हुआ, सामने 2 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई और फ्राइडे को भी 5 करोड़ का वॉल्यूम था, 3 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई और आज 9 करोड़ का वॉल्यूम हुआ। पूरे महीने में सबसे शानदार आज वॉल्यूम था। और आप देख सकते हो कि इंट्राडे में आज 7% के आसपास की ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली। बाज़ार अगर देखो कि अंत में अगर नीचे ना आता थोड़ा सा तो ये तेज़ी और बढ़ सकती थी, यानी 10% भी जा सकती थी। अब ये देख सकते हो कि इस तेज़ी के पीछे ये भी वजह है कि आज कंपनी अपना क्वार्टर टू का रिजल्ट डिक्लेयर करने जा रही है। रिजल्ट बेहतर रहने की सबको उम्मीद है और रिजल्ट अब शाम को हमारे सामने होगा। उसके पहले हमारे सामने आप देख सकते हो कि इसका प्रीव्यू आ चुका है अलग अलग ब्रोकेज हाउस का, उसको भी देख लेते हैं।
अभी पिछला रिजल्ट काफ़ी बेहतर था, नेट प्रॉफिट 302 करोड़ के आसपास रहा, जो साल भर के आधार के हिसाब से 200 प्रतिशत की वृद्धि दिखा रहा था, क्योंकि पिछले एक साल पहले 101 करोड़ के आसपास था, वो प्रॉफिट 302 करोड़ तक चला गया। ज़बरदस्त प्रॉफिट बताया क्वार्टर वन में। और रिवेन्यू देख सकते हो कि रिवेन्यू भी काफ़ी अच्छा रहा है। तो इस हिसाब से अगर देखें तो इस बार रिजल्ट बेहतर रहने की पूरी उम्मीद है, क्योंकि ऑर्डर बुक मजबूत है, लगातार कामकाज बढ़ा है। तो एनालिस्टों का मानना है कि ईयर ऑन बेसिस पे रिजल्ट काफ़ी शानदार रह सकता है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे मिक्स रह सकता है। तो ब्रोकरेज फर्म का मानना है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इस बार जो देख सकते कि जो कंपनी की परफॉर्मेंस है वो लगभग वैसी रह सकती है और इसके पीछे वजह एबिटाडा मार्जिन में गिरावट। तो यहाँ पे देखो कि ड्रॉप जो है मोर देन 200 बेसिस पॉइंट के आसपास रहने की संभावना है। तो जो रिवेन्यू ग्रोथ है वो ईयर ऑन बेसिस पे बेहतर रहेगा और प्रॉफिट ग्रोथ में थोड़ी सी हल्की से क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे कमी की संभावना व्यक्त कर रहे हैं। नोमुरा इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज़ ने अंदाज़ा लगाया कि जो कंपनी का रिवेन्यू है वो यहाँ पे 2454.1 करोड़ के आसपास बता सकते हैं, जिसमें 73 परसेंट की ईयर ऑन बेसिस पे ज़बरदस्त जंप देखने को मिल सकती है और 21 परसेंट की क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे जंप देखने को मिल सकती है। कंपनी का एबिटाडा 398.8 करोड़ के आसपास रहता है, जहाँ पे 77 परसेंट की ईयर ऑन बेसिस पे शानदार वृद्धि देखने को मिल सकती है और 8 प्रतिशत की क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे वृद्धि देखने को मिल सकती है। कंपनी का जो प्रॉफिट है वो 324.6 करोड़ के आसपास रह सकता है, जिसमें 217 प्रतिशत की ईयर ऑन बेसिस पे जंप देखने को मिल सकती है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 7 प्रतिशत की वृद्धि दिखा सकता है। तो 324 करोड़ के प्रॉफिट की यहाँ पे अंदाज़ा नोमा की तरफ से लगाया गया है। वैसे नोमा ने इसमें होल्ड की रेटिंग दी और टारगेट 64 का दिया, जो करंट प्राइस से नीचे है। जेएम फाइनेंशियल के हिसाब से जो सुजलॉन का रिवेन्यू है वो देख लो कि क्वार्टर टू में करीब 1683.1 करोड़ के आसपास रह सकता है, जिसमें 18 परसेंट की ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट देखने को मिल सकती है और 17 परसेंट की क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे गिरावट देखने को मिल सकती है। अब यहाँ पे इसके हिसाब से देख सकते हो कि फ़िलहाल जेएम फाइनेंशियल रिजल्ट को कमज़ोर बता रहे। एबिटाडा जो है वो 271.3 करोड़ के आसपास रह सकता है, जहाँ पे 21 परसेंट की ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट देखने को मिल सकती है, लेकिन 27 परसेंट की जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखने को मिल सकती है। एबिटाडा मार्जिन देख रहे हो यहाँ पे 16.1 परसेंट के आसपास रहने की संभावना है। नेट प्रॉफिट 206.7 करोड़ के आसपास रहने की उम्मीद है, जिसमें 102 प्रतिशत की ईयर ऑन बेसिस पे वृद्धि देखने को मिलेगी, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 32 प्रतिशत की गिरावट हो सकती है। तो जेएम फाइनेंशियल के हिसाब से 206 करोड़ का प्रॉफिट आ सकता है, जो देख सकते हो कि यहाँ पे क्लियरली समझ में आ रहा है कि नोमा के मुकाबले उनका जो नज़रिया है वो कमज़ोर है। आनंद राठी के हिसाब से सुजलॉन का जो रिवेन्यू वो 2775.7 करोड़ के आसपास रह सकता है, जिसमें 95 परसेंट की ईयर बेसिस पे शानदार जंप देखने को मिल सकती है और 37.7 परसेंट की क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी जंप दिखा सकता है। एबिटाडा मार्जिन अगर आप देखें तो इसमें 16 परसेंट की गिरावट देखने को मिल सकती है, जो 210 बेसिस पॉइंट के आसपास रह सकता है। तो यहाँ पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो आनंद राठी के हिसाब से 378 करोड़ का कंपनी प्रॉफिट बता सकती है।
और इसमें 175 प्रतिशत की ईयर ऑन बेसिस पे जंप देखने को मिलेगी और 25 प्रतिशत के क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे जंप देखने को मिलेगी। आनंद राठी का मानना है कि कंपनी का जो वॉल्यूम है, डिलीवरी वॉल्यूम काफ़ी अच्छा 274 मेगावाट के आसपास, जो पिछले एक साल पहले 108 मेगावाट के आसपास था, तो सॉरी 108 प्रतिशत अप बता रहा है पिछले साल के मुकाबले। जो कंपनी का डिलीवरी वॉल्यूम काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे देखो कि इन्होंने इसकी बाय की रेटिंग दी है और 76 का टारगेट दिया है, जो फिलहाल करंट प्राइस से ऊपर है। तो यहाँ पे आप देखो अलग अलग तीन ब्रोकरेज हाउस की राय, जिसमें दो बहुत ज़्यादा बुलिश है, आनंद राठी और नोमा, जो इसमें करीब साढ़े तीन सौ करोड़ के आसपास के टारगेट दे रहे हैं एवरेज। लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें जेएम फाइनेंशियल की, तो उन लोगों के हिसाब से इस बार रिजल्ट में गिरावट देखने को मिल सकती है और उनका जो यहाँ पे प्रॉफिट का अंदाज़ा है वो 200 करोड़ के आसपास है। तो देखना होगा कि कौन सच होता है, लेकिन मोटे मोटा अंदाज़ा है कि इस बार रिजल्ट बेहतर रह सकता है और पिछले बार के मुकाबले क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भले थोड़ी सी कमी या बढ़त देखने को मिले, लेकिन ईयर ऑन बेसिस पे रिजल्ट काफ़ी बेहतर रहेगा। अब यहाँ पे कम्युनिटी सेंटीमेंट फिलहाल स्टॉक के साथ बना हुआ है, 89% बाय की कॉल है, 0% सेल की कॉल है, 11% होल्ड की कॉल है। इसका मतलब 100 में से 100% लोग इसको लेना पसंद करें। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए एक अच्छा मौका, और जैसे रिजल्ट आएगा उसको हम अच्छे से एनालिस करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे क्या सही वक्त आ गया सुजलॉन में निवेश का। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करे, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.